नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम SSE MTS में CBIC CBN में हवलदार की जो प्रोफाइल के बारे में जानेंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों SSE MTS में CBIC का मतलब होता है Central Board of Indirect Taxes and Customs और हिंदी में इसे हम केंद्रिये एप्रितेक्षकर और सीमा सुल्क बोर्ड कहते हैं CBIC की स्थाबना 26 जनवरी 1944 में न्यू दिल्ली में हुई थी CBIC Department का काम होता है GST, Customs, Central Access, Narcotics and Service Tax को regulate करना CBIC Central Government की एक बहुत बड़ी एजनसी है और CBIC के अंडर में हमारा CBN यानि की Central Bureau of Narcotics Department आता है दोस्तों अब हम जानेंगे की SSE MTS में CBIC CBN हवलदार का काम क्या होता है दोस्तों CBIC CBN हवलदार की पोस्ट पर आपको जो भी Department या जो भी ब्रांच आपको मिलेगी आपको उस ब्रांच या Department के अंदर discipline बनाए रखने का काम करना होगा इस पोस्ट पर आपको जब आपके बड़े अधिकारी फिल्ड पर विजिट के लिए जाते हैं तो आपको उनके साथ जाना पड़ता है इस पोस्ट पर आपको जो भी Department मिलेगा आपको उस Department में धंदलेबाजी को देखना होगा और वहाँ पर हो रही धंदलेबाजी की खबर आपको अपने बड़े अधिकारियों के पास तक पहुचानी होगी इस पोस्ट पर आगर आपको किसी Department के अंदर अपोइंट किया जाता है तो आपको उस Department के ओफिस के कमपाउंड में ड्यूटी देनी होती है इस पोस्ट पर आपको जब आपके बड़े अधिकारी इंस्पेक्शन या फिरेड के लिए जाते हैं तो आपको भी उनके साथ जाना पड़ता है और इंस्पेक्शन करने में आपको उनकी मदद करनी होती है इस post पर आपको youneform भी मिलती है और आपकी youneform पुलिस कॉंस्टेबल के जैसी ही होती है तो दोस्तों यह सभी काम sse mts में cbic cbn हवलदार की post पर आपको करने होते हैं दोस्तो cbic cbn हवलदार की post पर apply करने के लिए एक जनवरी 2022 तक आपके उम्र 18-27 साल के बीच में होनी चाहिए और आप 10th के लास पास होने चाहिए CBIC CBN हवलदार की पोस्ट पर आपको लेवल 1 पे मेट्रिक्स के हिसाब से 18,000 रुपे से 56,900 रुपे के बीच में आपको मंतली की सेलरी मिलती है दोस्तो CBIC CBN हवलदार का प्रमोशन प्रोसेस जानने से पहले अगर आप हमसे कुछ पूछना चाते हो आप हमसे बात करना चाते हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मेंसिज करके पूछ सकते हो या बात कर सकते हो हमारी इंस्टाग्राम आइडी है skilltrainer.info तो चलिए दोस्तो प्रमोशन प्रोसेस के बारे में जानने की कोशिस करते हैं दोस्तो अगर हम CBICCBN हवलदार के प्रमोशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें जब आप जोब पर लगते हैं तो सबसे पहले आपकी पोस्ट होती है हवलदार की और हवलदार की पोस्ट से आपका प्रमोशन होता है हेड हवलदार की पोस्ट पर और इस पोस्ट पर आपको 19,900 रुपे से 63,200 रुपे के बीच में आपको मंतली की सैलरी मिलती है और हेड हवलदार की पोस्ट से इन सभी पोस्टों तक आपका प्रमोशन होता है तो दोस्तो हवलदार की पोस्ट पर इस तरह से आपका प्रिमोशन होता है दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजीए और चेनल को सब्सक्राइब कर दीजीए धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में